अब ये Knee pain को मैं थोड़ा अलग नजरिए से आपको बता रहा हूं, ठीक है ना, इसको आप समझने की कोशिश कीजिए। आज के टाइम पे Knee pain एक बहुत आ, मतलब बड़ी प्रॉब्लम अगर आप बोलेंगे तो गलत नहीं होगा, क्योंकि सभी को ये होना ही है। और उसका रीजन नी नहीं है, उसका रीजन घुटने नहीं है, ठीक है ना। उसका रीजन क्या है, Knee pain का बेसिक रीजन क्या है? बेसिक रीजन है हाइपोथैलेमस पिट्यूटरी एक्सिस। आपके ब्रेन के होता है ना जो, उसके पीछे की साइड में छोटा ब्रेन, छोटा मगज है, उसके साथ में रीढ़ की हड्डी के अंदर का जो पार्ट है सीएनएस का, उसके जस्ट ऊपर की तरफ में, सर्वाइकल के जस्ट ऊपर की तरफ में हाइपोथैलेमस होता। तो हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड, जो आपके पीछे के मगज में पिट्यूटरी ग्लैंड है, इन दो, ये दोनों आपस में मिलकर ऐसे काम करते हैं कि जितना जरूरी होगा हार्मोन निकालेंगे, फिर बंद करेंगे, है ना। किसी ऑर्गन को ऑर्गन फंक्शन करने के लिए उत्साहित करेंगे और फिर उसको कम करने के लिए प्रेरणा देंगे, है ना। इसको होम्योस्टैसिस कहा जाता है, बॉडी का अपना बैलेंसिंग मैकेनिज्म। तो जैसे ही होम्योस्टैसिस खराब होता है, जो कि आज के टाइम पे किस रूप में देखने को मिल रहा है, बॉडी के हार्मोनल फ्लो, फीमेल्स में खास करके ये जब हम चेक करते हैं देखते हैं कि हार्मोनल इंबैलेंस है, ग्रोथ फैक्टर्स कम हो रहे हैं बॉडी के, क्योंकि इम्यूनिटी हमेशा हमारे बॉडी के अंदर बढ़ी हुई है, है ना। जब अगर सही सिचुएशन रहती है तो आपकी इम्यूनिटी नीचे रहती है, Metabolism ऊपर रहता है। ये इसका बैलेंसिंग मैकेनिज्म है, इम्यूनिटी ऊपर तो Metabolism नीचे। तो इम्यून सिस्टम जो आपका है वो हमेशा तैयार खड़ा है। ऐसे मान के चलिए कि देश के सीमा पे हमेशा सेना तैयार खड़ी है, क्योंकि लड़ाई होने वाली है। तो आपके घर के अंदर यानी आपके देश के अंदर इमरजेंसी हो हो जाएगी। आपके किचन तब तक ही चलता है जब तक कि आपके घर में कोई बहुत बड़ा रिस्क नहीं आ गया हो। जैसे ही रिस्क आ गया आपका किचन बंद हो जाता। इसीलिए कोई दुर्घटना में सबसे पहली चीज क्या होती है, किचन बंद होता है। अब हमारे शरीर के साथ में एक रिस्की सिचुएशन है और वो भी तैयार खड़ा है अपने को बचाने के लिए। तो इसी वजह से Metabolism सभी का वीक है, फर्टिलिटी कमजोर हो गई है, कंसीव करने में दिक्कत आ रही है, ये आम बात है। कंसीव करने में दिक्कत आ रही है, मेंस्ट्रुअल साइकिल का प्रॉब्लम है फीमेल्स के साथ में, स्पर्म की क्वालिटी, क्वांटिटी, मोटिलिटी, मॉर्फोलॉजी, यानी कि उसकी क्वालिटी, उसके काम करने की स्ट्रेंथ, वो जल्दी मर जाता है, ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह पाता, ये मेल में देखा जा रहा है। इरेक्टाइल डिस्फंक्शन एक कॉमन चीज हो गई है। डायबिटीज उठा लीजिए, सभी को होने ही वाला है। 12% के रेट से कैंसर बढ़ रहा है। Blood pressure, heart disease number one cause of death है इस वक्त में। थायराइड एपिडेमिक बन चुका है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर जिसका कुछ पता नहीं है, वो ऑलमोस्ट सभी लोगों को होने ही वाला है। तो यानी ये जो इम्यूनिटी हमेशा तैयार बैठी है, क्योंकि हमने बहुत खतरा पैदा कर दिया शरीर के अंदर, उसके कारण Metabolism लो होगा, इम्यून ऊपर होगा तो Metabolism लो होगा। ये बॉडी का होम्योस्टेसिस है। होम्योस्टेसिस बिगड़ने के कारण रीजनरेशन का प्रोसेस, बॉडी के अंदर रीजनरेशन का प्रोसेस वीक हो चुका है। तो अगर रीजनरेशन नहीं होगा तो रीजनरेशन लगातार कहां चाहिए होता है? हमें घुटने में चाहिए होता है। रीजनरेशन लगातार हमने कोहनियों में, जॉइंट्स में चाहिए होता है। तो जॉइंट का इश्यू बहुत कॉमन हो चुका है, बच्चों को भी जॉइंट का इश्यू हो रहा है। तो घुटने रिप्लेस कराना क्या ट्रीटमेंट है? और एक और एग्जांपल बता रहा हूं, आप समझिए। घुटने खराब हो गए, घुटने रिप्लेस करा लो। किडनी खराब हो गया, किडनी ट्रांसप्लांट करवा लो। लिवर खराब हो गया, लिवर ट्रांसप्लांट करा लो। हार्ट खराब हो गया, हार्ट ट्रांसप्लांट करवा लो। मुझे एक बात बताइए, आप ठीक क्या करते हो? किसी को तो ठीक नहीं करते आप। हर चीज को तो ट्रांसप्लांट बाहर से लगा लेना, मशीन लगा लेनी कोई। तो पहली बात, करंट जो इकोसिस्टम है ट्रीटमेंट का, वो ट्रीटमेंट है ही नहीं। कैंसर से कम लोग मरते हैं, कैंसर के ट्रीटमेंट से ज्यादा लोग मरते हैं। और पहली बात तो डाइसी है कि उसका जो डायग्नोसिस है वही सही है कि नहीं है। तो कहने का मतलब ये कि आपको तो आंखें खोलनी पड़ेगी, आपके शरीर का सवाल है, और वो भी छोड़िए, आपके आगे आने वाले नेक्स्ट जनरेशन, आपके बच्चों का सवाल है, आपको तो आंखें खोलने पड़ेंगे। तो इस वक्त में क्या करेंगे आप? किसी पे डिपेंडेंट नहीं हो सकते अपने हेल्थ पे, क्योंकि वो जो काम कर रहे हैं वो आपकी हेल्थ खराब करने का काम कर रहे हैं। भाई बहुत सिचुएशन क्रिटिकल हो उस टाइम पे कुछ भी करें तो हम गलत नहीं मानते। आप गलत भी करें अगर उसके कारण कुछ हेल्प हो जाती है तो गलत नहीं मानते, मगर वो ट्रीटमेंट तो नहीं हो सकता ना। उसको आप साइंस नहीं बोल सकते, बॉडी को टॉर्चर करने को साइंस तो कम से कम नहीं बोल सकते। तो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर या और उसको जैसे मैंने कनेक्ट किया सेलुलर रिस्क के साथ में जोड़ के, और अब मैं जोड़ रहा हूँ रीजनरेशन वीक हो गया आपकी बॉडी का, इसके कारण कार्टिलेजेस या फिर वहाँ पे टिश्यूज मसल्स रिप्लेस ठीक से नहीं हो पाते, तो गैप आ रहे हैं। इन्फ्लेमेशन होने के कारण आ, उनका रीजनरेशन में भी दिक्कत आ रही है। अगर वहाँ पे इंफेक्शन है तो इंफेक्शन ठीक होने में भी चांस है, क्योंकि इंफेक्शन की जो दवाई खाते हैं उससे हमारा Metabolism वीक होता है, तो उससे और हालाँकि हम बेसिकली खा रहे हैं अपने भले के लिए, लेकिन वो हमारा नुकसान कर रहा है। दर्द की दवाई खा के अगर आप जिएँगे, क्योंकि और कोई चारा नहीं है ना, तो दर्द की दवाई खाएँगे तो दर्द की दवाई आपके रीजनरेशन को वीक करती है। प्रोस्टाग्लैंडिन इनहिबिटर होता है वो, चाहे वो नॉन स्टीरॉयडल पेन किलर हो, चाहे वो स्टीरॉयडल पेन किलर हो, ये दोनों एक ही तरीके से काम करते हैं। आपके शरीर में प्रोस्टाग्लैंडिन कॉम्प्लेक्स बनता है रीजनरेशन के लिए, किसी चीज को वापस बनाने के लिए, उसको इनहिबिट करके पेन रोका जाता है, क्योंकि वो इन्फ्लेमेशन भी क्रिएट करता है। तो इन्फ्लेमेशन तो रोक दिया आपने, लेकिन रीजनरेशन भी रोक दिया। तो दर्द की दवाई खाए तो आप कभी ठीक नहीं होंगे। तो इमरजेंसी में शॉर्ट टर्म के लिए ये सब चीजें की जा सकती हैं, मगर रीजनरेशन स्ट्रॉन्ग कैसे करेंगे? रीजनरेशन स्ट्रॉन्ग कैसे करेंगे? उसका एग्जाम्पल दूँ मैं। आप एक काम कीजिए, पाँच किलो का एक कोई डंबल लेके आओ, डंबल वेट, नहीं तो कोई पाँच लीटर की बोतल ले लो, दो लीटर की बोतल ले लो, नहीं तो एक ही हाथ से उसे उठाना केवल, और कम से कम सौ बार ऐसे करके उठाओ रोज। आफ्टर थ्री वीक्स, तीन हफ्ते बाद में क्या देखेंगे कि राइट हैंड से अगर आप उठा रहे हैं तो इसके मसल्स बड़े बड़े हो गए, राइट हैंड के मसल्स बड़े बड़े हो गए, रीजनरेशन हो गया ना। तो वेट से रीजनरेशन नहीं हुआ, ये गलती मत करना सोचने की। वेट कैसे उठाया आपने? जो आप पीछे सांस रोकने का प्रक्रम कर रहे हैं वेट उठाने के लिए, सांस रोकने के कारण रीजनरेशन हुआ और ट्रिगर गया राइट हैंड की तरफ में। तो सांस रोकना या Kumbhak कह लीजिए, Kumbhak आपके बॉडी का रीजनरेटिव मैकेनिज्म या मेथड है या ट्रिगर है। और सटीक बोलें, सही बोलें तो Kumbhak रीजनरेटिव ट्रिगर है, ट्रिगर है आपके बॉडी का। अगर उसे हम सही जगह पे देंगे तो लिवर रीजनरेट हो सकता है, किडनी रीजनरेट हो सकता है। उसका फॉर्मूला अलग-अलग हम आपको सिखाते हैं, ये डायग्नोज करके कि आपके फोर्सेस, आपके शरीर का बल लगाने का प्रोसेस कैसे, कि कहाँ पे वीक हुआ। तो आपको एक्सपेरिमेंट करने बोलते हैं अपनी ब्रेथ के ऊपर, एक्सपेरिमेंट करने बोलते हैं आपके सिम्टम के ऊपर, आपके इमोशन के ऊपर, और इन सब का निचोड़ आप हमें भेजते हैं एक फॉर्म फिल करके। उसको समझ के हम पता लगाते हैं कि कौन सा प्रोसेस आपके बॉडी का वीक हो गया। फिर आपका पूरा का पूरा Kumbhak का मॉड्यूल कस्टमाइज किया जाता है आपके हिसाब से, आपकी कमियों, आपकी कमजोरियों के हिसाब से। इस तरीके से ये प्रोग्राम हर एक के लिए कस्टमाइज हो जाता है, सबको अलग-अलग मेथड मिलता है। एक बारी में हम आपको फंडामेंटली एक चीज में ट्रेन कर देते हैं, Kumbhak में ट्रेन करते हैं, बेसिक Kumbhak में, उसके बाद उसको हम थोड़ा ट्वीक कर देते हैं, चेंज कर देते हैं आपके शरीर या आपकी कैपेसिटी के हिसाब से। तो एक फैक्टर रीजनरेशन कम होने के कारण घुटने की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है जी। और दूसरा क्या बताया था उन्होंने, Knee pain and Rachna ji, और दूसरा क्या बोला था उन्होंने,
Sciatica sciatica.
Knee pain and varicose veins.
Varicose vein. अब Varicose Veins का मैं आपको थोड़ा सा समझा रहा हूं। Varicose Veins में हो क्या रहा है, वेन में नीचे से खून ऊपर की तरफ में जाता है। अच्छा, नीचे से पंप तो कोई भी नहीं कर रहा ऊपर जाने के लिए, तो ब्लड हमेशा प्रेशर ग्रेडियंट में उठता है और वाल्व्स होते हैं उसको रोकने के लिए नीचे जाने से। तो प्रेशर के ग्रेडियंट में वो ऊपर उठता है, प्रेशर के डिफरेंस में ऊपर उठता है और वाल्व उसको रोकते हैं नीचे जाने से। इस तरीके से वेन काम करता है। यानी इसमें दो प्रॉब्लम आ सकती है, प्रेशर का ग्रेडियंट ठीक नहीं हो तो खून ऊपर नहीं जा पाएगा, है ना, तो एक जगह इकट्ठा होगा तो वेन फूली हुई नजर आएंगी, इसको Varicose Veins कहते हैं। दूसरा क्या हो सकता है, वाल्व प्रॉपरली उसको रोक नहीं पा रहे नीचे, नीचे आने से, तो रिवर्स फ्लो की वजह से भी Varicose Veins हो सकता है। ये दो कारण हैं, मगर ये दोनों कहीं एक ही रूट से जुड़े हुए हैं, और वो है वाल्व भी बंद और जो खुलता है ना, उसका बंद और खुलने का स्ट्रेंथ हमेशा प्रेशर, उसके इंटरनल वाल्व के प्रेशर पे निर्भर करता है। तो जो वेन का प्रेशर है उसमें खून जाता है, जो वाल्व का प्रेशर है उसमें खुलना बनना बंद होना होता है। इसको हम इस तरीके से देखते हैं कि दो पक्ष है, एक पक्ष को हम कहते हैं दक्षिणाग्नि और दूसरे पक्ष को कहते हैं गार्हपत्य अग्नि। गार्हपत्य अग्नि भी छोड़ दीजिए, इसको हम और आसानी से आपको समझने लायक बता देते हैं। इसको कहते हैं समान बल।
दक्षिण बल और समान बल, ऐसा दो समझिए। दक्षिण बल प्रेशर ग्रेडियंट मेंटेन करता है, समान बल, समान बल इंटरनल ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करता है। ये दो चीज। तो दक्षिण बल होता क्या है? तो अगर आप सांस भरते हैं, अगर आप सांस भरते हैं, सपोज कीजिए आपकी स्ट्रेंथ है पांच सेकंड की सांस आप खींच सकते हैं, तो कम से कम चार गुना उसको अगर आप रोक पाएंगे तभी आपका दक्षिण बल अच्छा है, वरना प्रेशर ग्रेडियंट आपके बॉडी का ठीक नहीं हो पाएगा। तो क्या इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं? हम वही प्रैक्टिस करवाएंगे। दूसरा है समान बल, चार गुना ज्यादा सांस रोकने के बाद में भी अगर आप दो गुना यानी फाइव ट्वेंटी टेन सेकेंड का एक्सहेलेशन जब टेन सेकेंड का कर रहे हैं तो वो आराम से अगर कर सकें तभी आपके शरीर में कोई चीज ठीक से फैलती है। तो प्रेशर कैसे बनता है और कैसे फैलाव होता है आपके शरीर में, ये दो पक्ष अगर आप ठीक कर देंगे तो वो Varicose Veins ठीक हो जाएगा। हमारे पास बहुत केस हैं Varicose Veins के, आते हैं कहते हैं हमारा ठीक हो गया, ये तो बहुत आराम से ठीक हो जाता है। मगर आप जो ट्रीटमेंट करवाएंगे उसमें सर्जरी होगी और वो कोई ट्रीटमेंट नहीं होता, वो काट दिया जाएगा वेन को, बस इतना ही होता। तो सर्जरी कभी भी ट्रीटमेंट नहीं होता, सर्जरी सपोर्ट होता है। अगर बहुत जरूरी है किसी जगह पे तो करवा सकते हैं, मगर कोई ट्रीटमेंट नहीं है। आपको ठीक करने का नियम नहीं है सर्जरी, एडजस्ट करने का नियम है। हम्म, तो सही तरीके से अगर समझेंगे तो उपाय है, नहीं समझेंगे तो भटकते रहेंगे फिर।